Good morning all of you. Welcome to my class. Think UPSC. Hope well, you all are well. दोस्त एक गलती हो गई मेरे से जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में, ओके पहले बता दूं, ये जो important personalities का सीरीज चल रहा है मेरा, उसका ये 7th part है। और जो मिस्टेक हुई है मेरे से वो क्या मिस्टेक है, जो मैंने 6th part में जो लास्ट फोटो दिखाता हूँ मैंने थिंक सोचने के लिए कि आप सोचिए कौन थे, ठीक है, जो क्या कहते हैं, आज मैं उसका बताना चाहूँगा मिस्टेक क्या हो गई। जो ये alam beg हैं, ये 1931 के हैं और क्या कहते हैं, ये एक बांग्लादेशी फोटोग्राफर हैं। बट जिन alam beg के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ वो <coughs> सॉरी, वो कौन है, वो उनका सिर्फ स्कल मिला था, skull of Alam Beg, the life and death of a rebel of 1857। इनकी एक बुक है the skull of Alam Beg, लिखा है किम ए वेगनर ने लिखी है। किसने लिखी है? किम ए वेगनर। आप जाइए बुक पढ़िए, थोड़ा देखिए इस बुक में है क्या, कैसी ब्रीफ हिस्ट्री ले लीजिए। मैं इनके बारे में बताने जा रहा हूँ कुछ आपको alam beg के बारे में। ओके let's सुनिए। In 1857 Alam Beg, also known as Alam Bheg, was a soldier with the 46 Bengal Native Infantry, an arm of the East India Company. East India Company की आर्म का एक इन्फेंट्री का सोल्जर था जिसका नाम था Alam Beg. 46 Bengal Native Infantry. The mutiny that year, after having covered the North India heartland, spread to Sialkot, now in Pakistan, where Alam Beg and his companions tried to follow their fellow soldiers and attack the European posted there. मतलब कि नॉर्थ इंडिया का जो फेलो पार्ट था, मतलब कि हार्टलैंड था, उसको प्रोटेक्ट करने गए थे ये लोग, ठीक है। तो alam beg ने वहाँ पर यूरोपियन देखे और उन पर अटैक कर दिया। फिर क्या हुआ, 9 जुलाई 1857 they killed 7 Europeans। मतलब कि 9 जुलाई को 1857, डेट ज़्यादा मैटर नहीं करती, बस 1857 है ना ये 1857 में एक क्रांति और हुई थी यहाँ पर, इन्होंने कर दी थी alam beg ने। They killed 7 european, उन्होंने 7 european को क्या कर दिया था, उड़ा दिया था, मतलब मार दिया था, <coughs> including an entire Scottish family, जिसे हम scotish फैमिली कहते थे, उसको इन्होंने उड़ा दिया था। Alam Beg along with his commanders left Sialkot and trekked all the way to the Tibetan frontier, only to be turned away by the guards on the Tibetan side. अब इन्होंने जैसे ही यूरोपियन को मारा, इन्होंने सियालकोट छोड़ दिया। तो सियालकोट छोड़ने के लिए तिब्बत बॉर्डर पे आकर के बैठ गए। He was reportedly arrested from the Madhupur, a scenic town on the northern part of the India Punjab, and taken back to Sialkot. मतलब क्या कहते हैं, ये मधुपुर में, कहाँ, माधोपुर में ये एक मतलब कि अरेस्ट हो गए और इनको फिर वही है, ये पंजाब माधोपुर कहाँ पड़ता है, ये नॉर्थ इंडिया में पंजाब साइड पड़ता है, और सियालकोट ये वापस लाया गया, अब जो पाकिस्तान में है। A year later he was tried for the brutal killing of the Scottish family and blowing up from the mouth of cannon.
अब जो माउथ ऑफ कैनन है, एक साल बाद, करेक्ट एक साल बाद, मतलब कि 1858 में क्या हुआ ये, और 9 जुलाई हुआ था, करेक्ट एक साल बाद है। 1858 में क्या हुआ, इनको बस तोप के गोले के सामने रख के उड़ा दिया गया। ये थे alam bheg. Alam bheg भी अंग्रेजों से चिढ़ते करते थे, उन्होंने एक यूरोपियन फैमिली 7 लोगों को मार दिया था। ठीक है, हम बात करते हैं आपकी नेक्स्ट पिक्चर के लिए। ये पिक्चर सही है दोस्तों, इसके लिए माफ़ करना, alam bheg की फ़ोटो अभी तक नहीं मिली है, वैसे उनका स्कल मिला है। और जो मैंने alam bheg की फ़ोटो आपको दिखाई थी वो क्या थे, वो एक बांग्लादेशी फोटोग्राफर थे, आप उनके बारे में बता सकते हो। ठीक है, ये इनके बारे में आप सोचिए। This is the part 7 last video. मुझे हो आशा है कि आप हमें मेरी एक छोटी सी गलती के लिए माफ़ कर देंगे। Sorry, bye bye.